दोस्तों स्वागत है आप सभी का आपके ही अपने YouTube channel Krishna fantasy में। एंड आज हम बात करेंगे KCC T twenty Challengers Cup match के बारे में, जो कि यहाँ से खेला जाएगा GAT vs CEC-B के बीच। दोस्तों ये मैच आपके इन्वेस्टमेंट के लिए काफ़ी अच्छा होने वाला है, क्योंकि इस मैच में कुछ ऐसे ट्रंप प्लेयर होने वाले जिनका सिलेक्शन जो है वो ना के बराबर और वही प्लेयर आपको इस मैच में आसानी से विन भी करवा देंगे। कौन से वो प्लेयर होने वाले, साथ ही साथ में कौन सा बैट्समैन का बैटिंग करेगा, कौन सा बॉलर का बॉलिंग करेगा, सारा मैं आपको इस वीडियो में डिटेल के साथ बताऊंगा, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। दोस्तों अगर बात करें हमारे टेलीग्राम चैनल के बारे में, हमारे टेलीग्राम चैनल का नाम है Krishna Fantasy, आप देख सकते हो। दोस्तों इस मैच की जो फाइनल टीम है वो आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी, तो आप टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए। टेलीग्राम का लिंक आपको इसी वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में दिया हुआ है और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, तो जल्दी से आइए लिंक पे क्लिक करिए और टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि फाइनल टीम टॉस के बाद आपको टेलीग्राम पर ही मिलने वाली है। अगर मैं रिसेंट मैचेस का रिजल्ट भी आपको बताऊँ तो आप देख सकते हो कैसे लगातार हमने हर मैचेस में यहाँ पे क्लीन स्वीप ही करा है। दोस्तों दोस्तों अगर बात करें इस मैच के लिए हमारी टीम के बारे में, तो उससे पहले आप सभी से एक रिक्वेस्ट है यार, जो भी भाई नए हमारे यूट्यूब चैनल पर पहली बार आए तो दोस्तों यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही साथ में इस वीडियो को लाइक भी जरूर कर दीजिएगा, क्योंकि यार देखिए एक वीडियो बनाने के लिए काफ़ी मेहनत लगती है। तो अगर आप इस वीडियो को लाइक करोगे और चैनल को सब्सक्राइब करोगे तो मुझे अच्छा लगेगा। उम्मीद करता हूँ अब तक आपने इस वीडियो को लाइक कर दिया होगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लिया होगा। चलिए बात करें हमारी टीम के बारे में। विकेट कीपर में एल शर्मा का सबसे पहले आपके पास ऑप्शन होने वाला है। लोकेश शर्मा आपको नंबर पाँच पे बैटिंग करते हुए नजर आने वाले। रिसेंट के चार मैचेस के बारे में बात करूं तो 100 प्लस रन इन्होंने करे, काफ़ी अच्छी फॉर्म में चल रही, एक हार्ड हिटर बैट्समैन भी आप इनको बोल सकते हो। वहीं दोस्तों जे राजू के बारे में बात करें, इस मैच के लिए आपके लिए एक मस्त ऑप्शन होने वाले, ओपन करते हुए नजर आएंगे। हालांकि रिसेंट के पांच मैचेस के बारे में बात करूं, 100 प्लस रन इन्होंने भी करे। दोस्तों ये आपके लिए डेफिनेटली गेम चेंजर होने वाले। भाई अगर आप ग्रैंडली खेल रहे हो ना तो राजू को जरूर ट्राई करिएगा, और मैं तो बोलता हूँ आप स्मॉल लीग में भी इनको अपनी टीम में लेके चल सकते हो, क्योंकि ये भी एक हार्ड हिटर बैट्समैन होने वाले हैं। वहीं दोस्तों आर मोहम्मद के बारे में अगर हम बात करें, ओपन करते हुए आपको नजर आएंगे। रिसेंट के पांच मैचेस के बारे में बात करें तो इनका भी परफॉर्मेंस अच्छा रहा है, तकरीबन तकरीबन 80 प्लस रन इन्होंने भी करे दोस्तों, और आपके लिए एक अच्छे ऑप्शन बन जाते हैं। देखिए मैं आपको सजेस्ट करूंगा आप मोहम्मद को तो अपनी टीम में रख सकते हैं, बाकी एल शर्मा और राजू में किसी एक को आप अपनी टीम में लेके चल सकते हैं। अब कौन वो एक होने वाला है मैं आपको बता देता हूँ। अगर GAT की टीम पहले बैटिंग करे तो आप राजू को रखिए, मतलब राजू को रख सकते और यहाँ से एल शर्मा दोनों को भी रख सकते। लेकिन अगर GAT की टीम बॉलिंग कर रही है ना तो फिर आप एल शर्मा को ड्रॉप करके राजू को रख लीजिएगा। फिलहाल मैं राजू को अपनी टीम में लेके चल रहा हूँ। एल शर्मा को मैं तब रखूँगा जब यहाँ से GAT की टीम अगर बैटिंग करेगी, तो बॉलिंग करेगी तो मैं डेफिनेटली इनको ड्रॉप करके चलने वाला हूँ दोस्तों।
बात करें दोस्तों यहाँ से बैटिंग में सैमुअल का आपके पास ऑप्शन होने वाला है। अगर इनकी परफॉर्मेंस के बारे में मैं बात करूँ दोस्तों, नंबर छः आपको इस मैच में ही खेलते हुए नजर आ जाएंगे, लेकिन ये बैटिंग के साथ साथ बॉलिंग भी करते, हालांकि बैटिंग इनकी अच्छी है और बॉलिंग भी अच्छी है। रिसेंट के पांच मैचेस के बारे में मैं बात करूं दोस्तों, सात विकेट इन्होंने निकाले बॉलिंग से और साथ ही साथ में बैटिंग से भी अच्छी इनिंग्स खेल के दिए, तो आप इनको भी अपनी टीम में लेके चल सकते हैं। वहीं आर मोहम्मद का आपके पास ऑप्शन है, ये भी आपको ओपन करते हुए नजर आएंगे दोस्तों, प्लस ये आपको बॉलिंग भी करवाते हुए नजर आ सकते हैं। इस चीज़ को आपको ध्यान में रखना है। रिसेंट के पांच मैचेस के बारे में अगर मैं बात करूं इनके परफॉर्मेंस के बारे में, हालांकि बैटिंग से इन्होंने ज़्यादा कुछ नहीं करा, फिफ्टी प्लस, फिफ्टी प्लस रन करे, लेकिन कभी-कभी बॉलिंग करवा लेते तो वहाँ आपके लिए एक मस्त ऑप्शन बन जाते, तो ग्रैंड लीग में आप ज़रूर इनको ट्राई करके चल सकते हो। मैं फ़िलहाल इनको अपनी टीम में रख रहा हूँ। रामचंद्रन का आपके पास एक और ऑप्शन होने वाला है। अगर हम परफॉर्मेंस के बारे में बात करें, बंदा आपको ओपन करते हुए नजर आएगा, प्लस बॉलिंग भी करवा लेता है। रिसेंट फॉर्म काफ़ी अच्छी है। रिसेंट के पांच मैचेस में तकरीबन तकरीबन 200 प्लस रन इन्होंने करे, प्लस बॉलिंग से एक विकेट निकाला है। बॉलिंग डाल लेते कभी कभी, हालांकि पूरे ओवर डाले वो मैं नहीं बोल सकता, लेकिन बैटिंग अच्छी है, आप इनको भी अपनी टीम में लेके चल सकते हैं। मेलवो का आपके पास ऑप्शन होने वाला है। परफॉर्मेंस के बारे में बात करें यार, इनका जो बैटिंग ऑर्डर रहता है ना, अगर आप देखोगे डी मेलवो का तो आपको नीचे नजर आता है, तो आप ड्रॉप करके चल सकते हो। वहीं राधा कृष्ण के बारे में अगर हम बात करें परफॉर्मेंस के बारे में, किस टाइप का इनका आपको जो है ना परफॉर्मेंस नज़र आने वाला है, कहाँ ये आपको बैटिंग करते हुए नज़र आने वाले हैं दोस्तों, तो देखिए ये आपको नंबर चार बैटिंग करते हुए नजर आएंगे। और रिसेंट के पांच मैचेस के बारे में बात करूं, 50 प्लस रन इन्होंने करे, थोड़ी सी फॉर्म इतनी अच्छी नहीं चल रही है, इसलिए मैं फिलहाल इनको अपनी टीम में, टीम से जो है ड्रॉप करके चल रहा हूँ। बाकी यहाँ से जो बेस्ट ऑप्शन रहने वाले, अगर मैं बात करूँ किसी और के बारे में, तो वैसे यहाँ से देखो आपके पास शिवा कुमार का भी ऑप्शन होने वाला है। परफॉर्मेंस के बारे में अगर मैं बात करूं तो ये आपको तकरीबन नंबर पाँच पे बैटिंग करके दे देते, प्लस बॉलिंग भी करवा लेते। रिसेंट के चार मैचेस अगर बॉलिंग से देखोगे वहाँ छः विकेट भी इन्होंने निकाले दोस्तों, और साथ ही साथ में थर्टी एट रन इन्होंने करे, थर्टी फोर रन करे, तो कुछ अच्छी इनिंग्स रिसेंट में इन्होंने खेली भी है। मैं आपको सजेस्ट करूंगा जीएटी की टीम अगर पहले बैटिंग कर रही है ना, तो आप इस बंदे को ज़रूर अपनी टीम में लेके चल सकते हैं दोस्तों। इस चीज़ को आपको ध्यान में रखना है। मात्र बीस परसेंट सिलेक्शन है, लेकिन ये बंदा गेम चेंजर बन सकते हैं। बाकी कोई खास ऑप्शन नहीं है, तीन, तीन हमारे बैट्समैन अभी के लिए रहने वाले हैं। ऑलराउंडर में अभी अभिषेक का आपके पास ऑप्शन होने वाला है दोस्तों, वी अभिषेक का आपके पास ऑप्शन है। अगर हम परफॉर्मेंस के बारे में बात करें, किस टाइप का इनका परफॉर्मेंस रहता है, कहाँ आपको बैटिंग करते हुए नजर आने वाले हैं दोस्तों, तो देखिए तकरीबन तकरीबन ये जो है आपको नंबर पाँच आपको खेलते हुए नजर आएंगे दोस्तों। एक कंफ्यूजन हो गया था, जो अभी मैंने शिवा कुमार का स्टेट्स आपको बताए थे ना, दरअसल वो शिवा कुमार के स्टेट्स नहीं थे, वो यहाँ से जो है ना वी अभिषेक के स्टेट्स थे। इस चीज़ को ध्यान में रखना, थोड़ा सा कंफ्यूजन कई बार हो जाता है। तो वी जो शिवा कुमार के स्टेट्स मैंने बताया वो सेम अभिषेक के और शिवा कुमार के मैं आपको फिर से कन्फर्म कर देता हूँ। ये आपको जो है नंबर तीन पर खेलते हुए नजर आने वाले हैं दोस्तों।
और रिसेंट के पाँच मैचेस के बारे में अगर मैं इनकी परफॉर्मेंस के बारे में बात करूँ, सेवेंटी प्लस रन इन्होंने करे हैं। यहाँ से आप इनको चाहो तो ट्राई कर सकते हो, अदरवाइज ड्रॉप करके चल सकते हो। बैटिंग ऑर्डर इनका वन डाउन रहने वाला है। बाकी वी अभिषेक का मैंने आपको बताया था, अभी अच्छे प्लेयर है दोस्तों, आप इनको अपनी टीम में लेके चल सकते हो। वहीं अगर यहाँ से हम बात करें वीरा सेखरा के बारे में दोस्तों, इनका क्या परफॉर्मेंस रहेगा। विराज वीरा सेखरा आपको नंबर चार बैटिंग करते हुए नजर आएंगे। रिसेंट के पांच मैचेस में छः विकेट इन्होंने निकाले। हालांकि बैटिंग से अगर मैं बात करूं, लास्ट पांच मैचेस में टेन प्लस रन इन्होंने नहीं करे सिंगल इनिंग्स में, बट बॉलिंग अच्छी है तो आप इनको लेके चल सकते हो। एस वासुदेव के बारे में अगर हम बात करें दोस्तों परफॉर्मेंस के बारे में, बैटिंग ऑर्डर तो देखो काफ़ी नीचे रहता है। बॉलिंग से रिसेंट के पांच मैचेस में सिर्फ तीन विकेट निकाले। पहले इनकी टीम बॉलिंग करती है तो आप इनको ट्राई करके चल सकते हो। वहीं अगर हम यहाँ से बात करें एच के के बारे में दोस्तों, इनका क्या परफॉर्मेंस रहने वाला है। सेम बैटिंग ऑर्डर आपको नीचे देखने को मिलने वाला है। हालांकि बॉलिंग ही करवा लेते हैं। बॉलिंग से अगर मैं बात करूं रिसेंट के चार मैचेस में तो वहां सिर्फ एक विकेट निकाले, इतना अच्छा फॉर्म इनका नहीं रहा है। वहीं अगर हम यहाँ से बात करें दोस्तों विजयान के बारे में, बैटिंग ऑर्डर के बारे में अगर हम बात करें विजयान की, तो तकरीबन नंबर सात आठ पे बैटिंग करते हुए नजर आएंगे। बॉलिंग से अगर मैं बात करूं, बॉलिंग इनकी अच्छी है। रिसेंट के अगर आप देखते हो बॉलिंग वगैरह के बारे में इनका, तो एक ही विकेट निकाल पाए। बॉलिंग कम डालते, लेकिन अगर जब भी डालते तो विकेट वहां से निकाल लेते। तो मैं आपको बता दूंगा कि ये बॉलिंग करवाएंगे नहीं करवाएंगे, टॉस के बाद वो आपको टेलीग्राम पे अपडेट कर दूंगा। अगर ये पूरे ओवर डालेंगे तो हम इनको अपनी टीम में रख सकते हैं, अदरवाइज आप ड्रॉप करके चल सकते हो। बाकी इनके अलावा अगर हम किसी और के बारे में बात करें, ए रत्नाम का आपके पास ऑप्शन होने वाला है। अगर हम परफॉर्मेंस के बारे में बात करें, नंबर तीन आपको खेलते हुए नजर आएंगे, प्लस बॉलिंग करवाते इस मैच में जो आपके लिए गेम चेंजर होने वाले भाई यही होने वाले हैं। रिसेंट के पांच मैचेस के बारे में अगर मैं बात करूं, 80 प्लस रन इन्होंने करे हैं। हालांकि बॉलिंग सभी मैचेस में डाली है बट विकेट नहीं निकाल पाए, बट एक ट्रम्प प्लेयर आप इनको बोल सकते हो दोस्तों, और इनके ऊपर जो है ना विश्वास करके इनको रख सकते हो। बाकी अगर हम यहाँ से बात करें वेडाके के बारे में, इनका क्या परफॉर्मेंस रहने वाला है दोस्तों रिसेंट के बारे में, लास्ट चार मैचेस अगर मैं बोलूँ इनकी बॉलिंग से, तो वहाँ पे जो है चार विकेट निकाले। ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो, लेकिन सेकंड इनिंग्स में करना, अगर इनकी टीम पहले बैटिंग कर रही है तो ट्राई कर सकते हो। तीन हमारे ऑलराउंडर फिलहाल रहेंगे। बॉलिंग के बारे में अगर हम बात करें दोस्तों परफॉर्मेंस के बारे में, मालशन का आपके पास ऑप्शन होने वाला है। परफॉर्मेंस अगर हम देखते हैं इनका किस टाइप का परफॉर्मेंस है, रिसेंट में इन्होंने क्या करा है क्या नहीं करा। लास्ट में दो विकेट निकाले, रिसेंट के सभी पांच मैचेस में विकेट निकालते हुए आ रहे हैं और नौ विकेट इन्होंने रिसेंट के पांच मैचेस में निकाले। जो सब रिसेंट खेल नहीं रहे, खेलेंगे तो मैं टॉस के बाद टेलीग्राम पे अपडेट आपको कर दूंगा। एम अमीश के बारे में अगर हम बात करें दोस्तों, क्या परफॉर्मेंस है, लास्ट मैच में पांच विकेट निकाले और रिसेंट के पांच मैचेस में दस विकेट इन्होंने निकाले, तो ये भी आपके लिए एक अच्छे ऑप्शन बन सकते हैं। वहीं अगर यहाँ से एसवी के बारे में अगर हम बात करते हैं दोस्तों परफॉर्मेंस के बारे में, किस टाइप का इनका आपको परफॉर्मेंस देखने को मिलने वाला है। तो यहाँ से इनका भी मैं आपको जो है क्लियर कर देता हूँ। लास्ट मैच के बारे में बात करूँ, तीन विकेट निकाले रिसेंट के पांच मैचेस में अभी तक पांच विकेट इन्होंने निकाले दोस्तों। वहीं अगर हम यहाँ से संजीवा के बारे में बात करें दोस्तों, इनका क्या परफॉर्मेंस रहता है, देखो लास्ट मैच में कोई विकेट नहीं निकाल पाए और रिसेंट के पांच मैचेस में सिर्फ दो विकेट निकाले, तो थोड़ी सी फॉर्म इतनी अच्छी नहीं चल रही है। इनके अलावा अगर हम बात करें उन्नीस का आपके पास ऑप्शन होने वाला है, बट इनकी ओवर कट सकते हैं दोस्तों। ग्रैंड लीग में ही आप ट्राई करिए। रिसेंट के पांच मैचेस में तीन विकेट इन्होंने अभी तक निकाले। फिलहाल मैं यहाँ से मालशन हमीश को अपनी टीम में रख रहा हूँ और यहाँ से जो है शौजिस हो जाएंगे, तीन हमारे बॉलर रहेंगे। अब बात करते हैं दोस्तों कैप्टन वाइस कैप्टन, किसको आप कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हो, कौन आपके लिए यहाँ से एक अच्छा ऑप्शन बन सकता है। तो देखिए दोस्तों, यहाँ से रामचंद्र को आप कर सकते हो captain vice vice captain, Abhishek के साथ जा सकते हो और विराज, तीन आपके पास ऑप्शन होने वाले हैं। कैप्टन मेरे रामचंद्र रहेंगे फिलहाल और अभिषेक मेरा एज ए वाइस कैप्टन रहने वाले हैं। दोस्तों फिलहाल ये हमारी टीम का प्रीव्यू आप देख सकते हैं। आप इस टीम के साथ कॉन्टेस्ट ज्वाइन कर लीजिएगा, फाइनल टेलीग्राम पे मिल जाएगी। लिंक आपको इस वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में दिया हुआ है और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, तो जल्दी से आइए लिंक पे क्लिक करिए और टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए। वीडियो अच्छी लगी हो तो दोस्तों वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लीजिएगा।